दोस्तों, अगर आप नर्सरी से सोच रहे हैं कि फूल वाले पौधे खरीद के ले आएँ और वो कौन से पौधे खरीद के लाएँ जो बारह मासी फूल देते हों तो आज कुछ ऐसे ही पौधे दिखाने जा रही हूँ जो पूरे साल फूल देते हैं, बिना रुके फूल देते हैं। तो एक चीज़ और बता दूँ कि उस पौधे को अगर आप नर्सरी से ख़रीद के लाते हैं तो किन बातों का ध्यान रखेंगे, उसके बाद आप लगाएँगे तो हंड्रेड परसेंट पूरा फूल ही फूल देगा, पूरे साल फूल देगा, बिना रुके फूल देगा। तो चलिए सबसे पहला बता दें कि आप उस, उस पौधे को छः घंटे की सनलाइट दिखाइएगा, कम से कम छः घंटे की, और नहीं तो फुल सनलाइट में रखेंगे तो बेहतर फूल आएगा। और मिट्टी वेल ड्रेन तैयार करिएगा, गमले का चुनाव अच्छा करिएगा और ओवर वाटरिंग से बचाइएगा, ओवर खाद से बचाइएगा, इन सब बातों का ख्याल रखेंगे। उसके बाद जो भी पौधा आप लगाएंगे फूल वाले तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ पूरे साल अनलिमिटेड फूल आएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। एक चीज़ और करना है कि गमले का चुनाव उचित करिएगा जिसमें ड्रेनेज सिस्टम अच्छा हो, उसके बाद कोई भी पौधा लगाइए हंड्रेड परसेंट चलेगा। एक चीज़ और करना रहता है कि नर्सरी से अगर फूल वाले पौधे लाते हैं तो चेक कर लीजिएगा कहीं टोकरी ना लगी हो। अगर उसमें एक टोकरी लगी होती है, लगा हो तो उसको निकाल कर काट कर फेंक दीजिएगा, तब जाके पौधा लगाइएगा, नहीं तो आपका पौधा धीरे धीरे करके मर जाएगा। तो चलिए पहले पौधे दिखा लेते हैं, उसके बाद फिर वीडियो में आगे बढ़ते रहते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये मेरी पिंक वाली चांदनी है, अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है, इसको स्टार फ्लावर भी कहते हैं। तो इसको भी अगर आप नर्सरी से ख़रीद के लाते हैं तो ये परमानेंट फ्लावर है, पूरे साल फूल देता है, बिना रुके फूल देता है। बस इसको ओवर वाटरिंग से बचा के रखिएगा और फुल सनलाइट में रखिएगा। आप चाहें तो इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं, ईजिली या कटिंग से लग जाएगा। तो दोनों ऑप्शन है आपके पास, इसको आप अपने घर में ज़रूर जगह दीजिए। ये बम्पर फ्लावरिंग करने वाला पौधा होता है, लेकिन इसमें खुशबू नहीं होती है, इसमें खुशबू नहीं होती है, लेकिन फ्लावरिंग में कोई कमी नहीं होती है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपने नहीं लगाया है तो इस पौधे को ज़रूर लगाइए। एक चीज़ और बता दें, यह पौधा बीजों के द्वारा भी ग्रो होता है। तो अगर आप पौधा नहीं खरीद सकते, पौधा खरीदने में सक्षम नहीं है, तो कटिंग से लगाइए, नहीं तो बीजों के द्वारा आप इसको तैयार करिएगा। बस मिट्टी अच्छी तैयार होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए दिखाते हैं। उसके बाद ये राखी बेल पौधा है, इसकी भी आ, कटिंग आप लगा सकते हैं, नर्सरी से भी खरीद के ला सकते हैं। अगर आपके पास बजट नहीं है तो आप कटिंग लगाएंगे तो ईजिली ग्रो हो जाएगा। बीजों के द्वारा भी लगा सकते हैं। इसमें भीनी भीनी खुशबू होती है। ये बम्पर फ्लावरिंग करता है, बिना रुके फ्लावरिंग करता है। हमेशा आपको इस पे फूल ही दिखेगा और इसकी खुशबू बहुत भयंकर आती है। लेकिन ये एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसमें ओवर वाटरिंग नहीं होनी चाहिए।
ओवर वाटरिंग से अपने पौधे को बचा कर रखेंगे तो यह सालों साल पौधा फूल देता रहेगा। अगर ओवर वाटरिंग का शिकार हो गया पौधा तो ये बहुत जल्दी मर जाएगा, क्योंकि इसकी जो जड़ी हो, जड़ें होती हैं वो अधिक गहरी नहीं होती हैं। ये लता वाले पौधे होते हैं, बीजों के द्वारा भी ग्रो होते हैं। तो अगर आपने नहीं लगाया है तो इसको ज़रूर लगाइए। इस बात का ख्याल रखिएगा कि कम से कम इसको छः से आठ घंटे की सनलाइट दिखाइएगा ही दिखाइएगा। अगर सनलाइट की कमी होगी तो इस पर फूल नहीं आएंगे, इक्का दुगो आएंगे, बाकी नहीं आएंगे। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पौधे पर कितने सारे कलियां वगैरह बनी हुई हैं और फूल भी बहुत अच्छे से इस पौधे पे आता है। और खाद के रूप में आप हर महीने केचुए की खाद डाल सकते हैं, गोबर की खाद डाल सकते हैं या घर की किचन से निकली हुई वेस्ट मटेरियल का लिक्विड बना के डाल सकते हैं। चलिए तो अगले पौधे के पास चलते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये मेरा श्रावणी का पौधा है। ये भी बम्पर फ्लावरिंग करता है, बिना रुके फ्लावरिंग करता है, अनलिमिटेड इस पर फ्लावर आते हैं, गुच्छों में आते हैं, पंचों में आते हैं, लेकिन इसके फूलों में खुशबू नहीं होती है। आप चाहें तो इस समय कटिंग से लगा सकते हैं। अगर नर्सरी से पौधा खरीद के लाएंगे तो ये बहुत ही सस्ते रेट में आपको मिल जाएंगे। ये तीस से चालीस रुपए में आपको नर्सरी में मिल जाएंगे। इसकी ढेरों वैरायटी आती है, देसी आती है, हाइब्रिड आती है। तो देसी वाली बहुत बड़े बड़े लेंथ जाती है और हाइब्रिड वाले का छोटा ही पौधा होता है। तो आपको जो मिल जाए उसको आप लगा सकते हैं। मिट्टी इसकी अच्छी तैयार रखिएगा, धूप का प्रॉपर तरीके से व्यवस्था रखिएगा, ओवर वाटरिंग से बचा के रखिएगा। इतना कर ले जाएंगे तो आपका पौधा सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और सालों फूलों से भरा रहेगा आपका गार्डन, कभी फूलों की कमी नहीं होगी। इसको चाहें तो इस समय आपका अगस्त का लास्ट वो चल रहा है मंथ, कटिंग से इजीली लगाइए, बहुत इजीली यह ग्रो कर जाएगा। अगर नहीं लगाया है तो इस पौधे को आप ज़रूर लगाइए, ठीक है। तो चलिए बताते हैं अगला पौधा कौन सा है बिना देर किए। तो बता दें कि ये बेस्ट मौसम चल रहा है कटिंग लगाने का, अगर नहीं लगाया है तो ज़रूर लगाइए। तो देख सकते हैं अगला पौधा ये टिकोमा का है। इसमें भी ढेरों वेराइटी आती है। ये भी बम्पर फ्लावरिंग करता है, बारह मासी फ्लावरिंग करता है। तो एक हाइब्रिड आती है, एक देसी वाली आती है, एक लता वाली आती है। तो लता वाली तो लता वाली बाउंड्री वगैरह पे चढ़ाने के लिए आती है और देसी वाली तो बहुत बड़ी बड़ी उसके वृक्ष होते हैं, समझिए कि बारह बारह फीट तक के होते हैं। और हाइब्रिड वाली तो गमले में लगाई जाती है। तो आपके पास जो स्पेस हो उस हिसाब से आप टिकोमा की वैरायटी ले आकर लगाइए। तो मैं तो यही कहूँगी कि आप हाइब्रिड वाली ही ले आइए। और ये lowmaintenanceplant है, बिना देखभाल का चलने वाला पौधा होता है, बीजों के द्वारा आसानी से ग्रो हो जाता है, कटिंग के द्वारा भी ग्रो हो जाता है। अगर नर्सरी से आप खरीद के लाना चाहते हैं तो बीस से पच्चीस रुपए में आपको ईजिली मिल जाएगा। तो मैं तो यही कहूँगी आप नर्सरी से ही खरीद के लाइए, बीस से पच्चीस रुपए में ईजिली मिल जाएगा। अगर आप ख़रीदने में सक्षम नहीं हैं तो आप छोटी सी छोटी कटिंग अगर इस मानसून सीजन में लगाएंगे तो ईजिली लग जाएगा। तो बिना देर किए इस पौधे को आप अपने घर में ज़रूर जगह दीजिए, इसमें के ढेरों कलर आते रहते हैं मार्केट में। तो चलिए ये देख सकते हैं कि ये भी।
हाइब्रिड गुड़हल है, इसको भी आप लगा सकते हैं। ये भी बारह मासी बम्पर फ्लावरिंग करता रहता है, बिना रुके फ्लावरिंग करता है। इसको मेन प्रॉब्लम कहाँ होती है? ओवर वाटरिंग। इस पौधे को ओवर वाटरिंग, ओवरलोड खाद बिल्कुल नहीं पसंद है। अगर इतने से इसको बचा लेंगे तो यह बम्पर फ्लावरिंग देगा, बिना रुके फ्लावरिंग देगा। तो बता दें कि अगर लग रहा है कि आपका पौधा विकास नहीं कर रहा है तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, एक तो ओवर वाटरिंग से बचाइएगा और दूसरा ये ध्यान रखिएगा कि उसको प्रॉपर तरीके से धूप मिल रहा है कि नहीं। अगर उस पौधे को धूप प्रॉपर तरीके से मिलेगा तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और खाद की बात करें तो इसको हर महीने खाद के रूप में आप केचुए की खाद डालिएगा, सड़ी हुई गोबर की खाद डालिएगा या किचन वेस्ट जो मटेरियल निकलता है उसका आप इसमें खाद डालेंगे तो वह इस पौधे को बहुत अच्छे से सूट करेगा। लेकिन इसको आप रासायनिक खाद नहीं डालिएगा, क्योंकि अगर आप न्यू गार्डनर हैं तो रासायनिक खाद से परहेज करिएगा। आप जान नहीं पाएंगे, बहुत जल्दी यह पौधा कहते हैं मल्टीविटामिन्स की कमी का शिकार हो जाएगा। जब मल्टीविटामिन्स की कमी का शिकार हो जाता है तो धीरे धीरे पौधा करके मर जाता है। वह पौधा जब मल्टीविटामिन्स का शिकार होता है, यानी कि पत्तियां उसकी हल हल्की कलर की हो जाती है, यही पहचान होता है। तो ओवरलोड खाद से इस पौधे को बचा कर रखेंगे तो कभी कमी महसूस नहीं होगी। तो आप देख ही सकते हैं कि मेरे पौधे पर कितने सारे फूल वगैरह आए हुए हैं। तो आप भी ऐसे फूल पाना चाहते हैं तो इस पौधे को आप ज़रूर लगाइए। मार्केट में ढेरों वैरायटी आती है हाइब्रिड गुड़हल की, तो हाइब्रिड गुड़हल लगाइए। अगर नहीं लगा सकते हैं तो आप देसी गुड़हल भी लगा लीजिए, कोई वो नहीं है, ठीक है। और इस समय मानसून का समय चल रहा है, अगर आप कटिंग से लगाना चाहेंगे तो ईजिली या कटिंग से लग जाने वाला पौधा होता है मानसून सीजन या तो बसंत ऋतु में लग जाता है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। उसके बाद देख सकते हैं ये कनेर का पौधा है, ये भी इजी टू ग्रो प्लांट होता है, कटिंग से इजीली ग्रो कर जाता है, बीजों से भी ग्रो कर जाता है, हैवी फ्लावरिंग करता है, बारहमासी फूल देता है, कभी फूलों की कमी नहीं होती है। अगर आप फूल वाले पौधा ढूंढ रहे हैं, नर्सरी से लाना चाहते हैं तो इस पौधे को आप ज़रूर लाइए। अगर नहीं आप खरीद सकते हैं तो बीजों के द्वारा ग्रो करिए। मैंने बीजों के द्वारा बहुत ढेरों प्लांट तैयार किए हैं, किसी वीडियो में मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी या मेरे किसी वीडियो में देखिएगा भी, मैं ज़रूर शेयर की होंगी, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और ये बहुत ही lowmaintenanceplant है, बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, किसी कीड़े मकोड़े का इस पर कोई अटैक नहीं आता होता है। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आएगी तो please like, subscribe, comment and share जरूर करिएगा। Thank you.